वेलो गाइज, वेलकम टे रडिशन प्लेस, तो जस्ट हम शॉर्ट ट्रिक्स में एकदम छोटे टाइम में बताएंगे जिसे आप दो मिनिट से भी कमें और एकदम छोटा वीडियो है ये जिसमें आप एकदम इन वर्टीब्रेट, वर्टीब्रेट और जो रिलेट्ट इसमें चार्ट और डेटे आप याद करोगे, मैं आपका बहुत ही कम टाइम लेने व और red वाला है crustaceae के लिए ओके चलो अपन को हर जगा अपन याद करेंगे कैसे याद करेंगे memorize from high area to low area जो graph में जो high area है वो पहले है और जो low area है वो last में इतना समझा गया सारे chart में एक ही जीज़ लगेगा high area पहले मतलब अब मैं कोई भी chart बताऊंगा उसमें जो high risk वाला है वो पहले है बड़ा से छोटा समझाया start करते हैं गईस तो इसमें नाम से क्या आ रहा है insect, other, molluska और crustaceae IOMC आ रहे है न एकदम easy है IOMC अब देखो इसमें I से I, O observe, M से Mary, C से Curie I observe, Mary, Cure, Invertebrate अब link कैसे रहेगा कि इसके लिए यही निमोनिक है Invertebrate में I आ रहा है और I से start हो रहा है इतना clear हुआ, I, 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 समझाया ओके, I observe, Mary, Cure, एकदम देखो graph देखके मार रहा है या चाहे निमोनिक चाहे जितने भी तुम funny बना लो लेकिन दुम को graph में जब तक उसको represent नहीं कर पाओगे तब तक clear नहीं होगा Okay, I, देखो, बड़ा से छोटा हो रहा है तो सबसे बड़ा जो मेरे को area दिखेगा वो I वाला रहेगा I से insect, O से other, M से Mary, C से Curie Okay, I observe, Mary, Curie, next चलते हैं vertebrates पे तो guys हम vertebrates पे आ चुके हैं, ऐसा ही pie chart रहेगा उसमें option गायब कर सकते हैं वो लोग तो मैं क्या बुला हूँ, बड़ा से छोटा, आपको graph देखके लगाना है कि कौन सबसे बड़ा है तो सबसे बड़ा हमको fish का दिखेगा, fish हो गया, उसके बाद मेरे को बड़ा दिखेगा birds का, हो गया उसके बाद लिखेगा reptile, उसके बाद आएगा amphibian, उसके बाद आएगा mammal ओके, ये सबको code है यार, video आपको 1000 हो मिल जाएंगी सीज के उपर fbram आप इसको क्यों facebook ram भी याद रख लो, कुछ भी याद रख लो इसको, fbram, मैं तो ऐसी बोलूँगा fbram क्योंकि हम facebook तो कभी बोलते नहीं है, अगर अपन facebook use करते हैं, तो उसको facebook थोड़ी बोलते हैं, बस fbfb करते हैं, तो वैसे याद रख सकते हैं हम लोग कि fbram, fbram, f के साथ साथ, आपको जरूर मिलेगा, तो पहले अपन plant का clear कर लेगा, चलो, plant का clear कर लेते हैं, ओके, तो देखो, plant में basically क्याना, तुम लोग diagram में confused हो जाओगे, तो diagram में confused नहीं होने के लिए, अपन एकदम easy trick है इसमें, इसमें ते को starting कहां से हुआ है, angiospum से हुआ है, ओके angiospum के लिए फंगी आया है, फंगी के बाद क्या आया है, आपके लिए बता सकते हो, तो आप तो alga आया है, alga के बाद क्या आया है, mosses आया है, उसके बाद fern आया है, उसके बाद lycan आया है, ओके, आ गया है इतना, अब अपन को याद कैसे रखना है, इसके लिए बहुत easy है यार ओके कैसे याद रखेंगे एएएएफ अलमारी में फेक लीना अब आप बोलोगे एएएएफ क्या है एट्रियल नैट्री यूरेटिक फैक्टर याद आया एएएएएफ तो दिखो अगर आपको एएएएएएफ याद रहेगा ना क्योंकि एएएएएफ आप नहीं से फंगाई आ जाएगा और अलमारी या अलमीरा जो भी बोलो अल आ रहा है ल रेप्रेजेंट्स अलगी अलगी हो गया मॉजस के लिए फर्न आ रहा है वापस लीना लिचेंज के लिए लाइकेंज के लिए इसमें समझने का एकदम इजी तरीका यार ग्राफ में देखोग लिचा और फर्न आएगा और लाइकें आएगा इसको याद केस रखना है एन-फ अलमारी में फेक लीना काने खतम अलमारी में फेक लीना क्योंकि देखो जादा ट्रिकल में जाओगे यार एक्जाम में अगर कोडी याद नहीं आया तो बैठे रह जाओगे न तो एक दम इ मिलेगी वो मैं बताना चाहता हूँ ओके चलो क्या नहीं मिलेगी बायो डावर्सिटी इन Amazon Amazon के जंगल में जो बायो डावर्सिटी है वो क्या होनी चाहिए ओके उसके लिए सबसे जाद होते हैं इनवर्टीब्रेट आपको डेटा याद रखने है दरकार नहीं आपको याद देखता है कौन जाद है कौन गम है ओके इन वर्टीब्रेट प्लांट फिशेज बर्ड्स रेप्टाइल्स एंफिबियन और मैमल आई प्रिफर एफबी राम ओके अगर मैं मिरा नाम अमिजॉन है मैं अमिजॉन जंगल हूँ मैं बोल रहा हूँ आई प्रिफर प्लांट से उसके बादि बर्टीब्रेट प्लांट से उसके बाद फिशेज बर्ट्स एंफिबियन मैंमल एकदम इजी कुशन है यार अगर तुमने मेरे टॉप 10 की सिरीज वो टॉप 10 MCQ from NCRT biology attempt नहीं की है तो जाके attempt कर लो अभी तक 10 video डल चुके है और last video ecology का भी upload हो जाएगा ओके चलो अब आता है knowledge booster यह आपको नहीं मिलने वाला था एक और knowledge booster मैं देना चाहता हूँ अपन अगर NCRT में पढ़े extinction के लिए कुछ लिखा था ना कि extinct हो रहा है मैं मतलब सब जानवर तो उसके लिए क्या स्याद रखोगे अब अगर आप उसको सजाते हो सीक्वेंस से सबसे जादा amphibian होता है जिम्नो स्पर्म होता है उसके आद मैंमल आता है उसके बढ़ड आता है यह धा ना एजी एमबी ओके अब यह देखो एक एक औरत अपने पती को प्यार से क्या बूलेगी एजी बुलती है ना एजी एजी मोडी बनाऊ न देखो यह थोड़ा सा जाधा फ़णी हो गया न लेकिन याद रहेगा इस से इससे तुमको पता चलेगा कि कौन जाधा हर हंई रिसक पै ऑक्स्टेंशन के तो एजी मोडी बनाऊ ना मैंने क्या बोला था हमेशा कि हाई से लोग अपन जाएंगे तो इसमें बोला एजी मुडी बनाओ कोई और अपने वाइफ अपने हस्बेंट को प्यार से बनाओ तो इसे याद रहेगा extinction कैसे extinction का पत्नी का kitchen से extinction हो रहा है दिरे-दिरे क्योंकि एजी काम पे जा रहे है ना kitchen पे काम सबको करना चाहिए यह मत सोचना है ओके चलो extinction के लिए एजी एमबी अब यहाँ पर मैंने नंबर भी लिग दिया नंबर याद रख सकते हो question में जैनरली पूचा नहीं जाएगा 32 31 23 और 12 इसमें कुछ नहीं है दिमाग में रख सकते हैं लेकिन क्या दिमाग में रखना है mean amphibian gymnosperm mammal उसके बाद bird ओके मतलब 32 प्रतिशत जितने जानवर extinct होते हैं उसमें amphibian ज्यादा होते हैं उसके बाद आता है gymnosperm आपका उसके बाद आता है mammal उसके बढ़ एजी मूडी बनाओ ओके अपन एक revision कर लेगा लास्ट से first तक जाते हैं ओके दो मिनिट लगेगा hardly साथ मिनिट का वीडियो बन चुका है बायडा विसे टिन आमसॉन आइप्रिफर एफबी राम ओके आयप्रिफर एफबी राम क्लियर हो गया place के लिए क्या था अंपन पड़े है ए एनष आलमारी में फेक लिना लिना जो लड़की है लास्ट में लीना लास्ट है लिना ENF अलमारी में फेक लीना कानी खात ताम एक दम एजी है अल से तो पता चल जाएगा M से मौस पता चल जाएगा फर्न के लिए पता चल जाएगा और अपन इतना जानते फंगी जादा होता है चलो इतना क्लियर हो गया चलो एक और पे अब हम वापस अगर पर बात करते हैं IOCM, IObserv Maricure हो गया खतम, कितना जल्दी होगा रिविशन, Invertebrate के लिए IObserv Maricure, Vertebrate के लिए FB RAM हो गया, उसके बाद आता Plant के लिए, ENF अलमारी में फेक लीना, ये भी हो गया उसके बाद आता Amazon का जंगल के लिए उसके लिए, क्या था, I prefer FB RAM, ये भी हो गया, देखो मैं आपके सामने बोल रहा हूं, तुरं तुरं I prefer FB RAM, ओके उसके बाद आता है कि Extinction के लिए AG मुडी बनाओ समझ आ गया, एकदम easy से clear हो गया, एकदम छोटा में मैंने ये आपको clear करा दिया है, guys all the best for a neat examination and also for aims examination, if you are watching for boards all the best for your every examination, please do comment video कैसी लगी, मैं जानता हूं कि video बहुत सरी ऐसे market में मिलेंगे तो मैंने भी एक try किया, guys, okay all the best